नमस्कार दोस्तों, TN Classes के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैंने आपको मैथ में अनुपात समानुपात पूरा चैप्टर खत्म कर दिया है। आज मेरा अगला है चैप्टर आयु संबंध का क्वेश्चन है, जिनमें से हमने तीन भाग पढ़ा दिए हैं और चार भाग पढ़ा रहे हैं। ये आपका sd yadav पूरा सोल्यूशन करा रहे हैं आप लोगों का, कि आप लोग अब मान किताब लेके बैठ रहे हैं तो उस पर आप हमारा वीडियो देखकर हल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे बता रहे हैं उसी टाइप आप लगाइए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन जो है sd yadav का पूरा क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन। चलिए इसको ध्यान से पढ़ो और सभी लोग लगाओ, सभी लोग ध्यान से पढ़ो, इसको लगाओ, ध्यान से पढ़ो लगाओ। कह रहा कि ए और बी की आयु का अनुपात आठ वर्ष पहले दो संबंधे तीन था, चार वर्ष पहले इसकी आयु का अनुपात पाँच संबंधे सात था, अब से आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा। इसको लगाओ ध्यान से, ठीक है। ऐसे सवालों को लगाने के लिए क्या करेंगे, आगे इनका क्या बनाएंगे, इनका आगे क्या बनाएंगे, इनका प्रेजेंट एज बनाएंगे, ठीक है, तभी ये सवाल लगेगा। चलिए एक्स से नहीं लग बता रहे हैं, इस पर रेशियो के माध्यम से हम बताएंगे इसको, ठीक है। सभी लोग लगाओ, समझो इसको कैसे हम बता रहे हैं। चलिए देखिए, कह रहा है ये ए और बी की आय का अनुपात दे दिया, ए और बी का कितना दिया है, या आय का अनुपात दिया है, आयु का अनुपात दो संबंधे तीन दिया। कह रहा है कि आठ वर्ष पहले के दिया है, आठ वर्ष पहले, जब ये आंसर देंगे आठ जोड़ के आंसर देंगे आप, ठीक है, ये हो गया। और कह रहा है अब से चार वर्ष पहले, ठीक है, आठ वर्ष पहले फिर चार वर्ष पहले कह रहा, पहले पहेगा तो अंतर कितने का आएगा, चार का आएगा, ठीक है। यहाँ क्या लिखेंगे, आठ माइनस चार, ठीक है, पहले पहले का आएगा तो अंतर, ठीक है, कितने का आएगा, पाँच संबंधे सात हो जा रहा है, ठीक है। अब इसको हल करो, ठीक है। आगे क्या करेंगे, क्या करेंगे, देखिए पहले पहले में से घटाएंगे, इसमें घटाएंगे अंतर कितने का आ रहा है, तीन बढ़ रहा है, इसमें कितना बढ़ रहा है, चार बढ़ रहा है, ठीक है। यहाँ देख रहे पहले पहले में से बढ़ा रहे हैं तो यहाँ देखिए कितने बढ़ रहा है आपका, तीन बढ़ रहा है, यहाँ पर चार बढ़ रहा है, तो अंतर असमान आ रहा है, ठीक है। तो इसका अंतर गुणा करेंगे, इसका अंतर, इसका अंतर लेके गुणा, यहाँ एक आएगा, यहाँ कितने का अंतर है, दो, इसका क्रॉस गुणा कर देंगे, ठीक है। इसका गुणा कर देंगे कितना जाएगा, चार आ जाएगा, ये छः हो जाएगा, बराबर यहाँ चार लिखेंगे, ये डिफरेंस, और ये क्या हो जाएगा, पाँच संबंधे सात। अब देखेंगे अंतर समान आएगा, इसमें अंतर कितने का आया, एक का यहाँ एक का अंतर आ रहा है, मतलब एक बराबर चार है, ये समझ लो, ठीक है, एक बराबर चार है। तो यहाँ किसका पूछा है, अब से आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा, ये पूछा है। आगे ये वर्तमान एज बना ले हम, इसमें इसमें क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, ठीक है, क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। कितना हो जाएगा, चार चौक का सोलह वर्ष हो जाएंगे और इसका गुणा छः चौक के चौबीस हो जाएंगे, ठीक है। ये आठ वर्ष पहले के दिया है, वर्तमान बनाने के लिए आठ आठ तो जोड़ेंगे, आठ इसमें जोड़ देंगे, आठ इसमें जोड़ देंगे, हम जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, सोलह आठ कितना हो जाएगा आपका, चौबीस हो गया, और ये हो गया आपका बत्तीस हो गया, ठीक है, ये हो गया वर्तमान एज हुआ है। तो इसमें पूछा है क्या, इसमें पूछा है कि इनका एज अब से आठ वर्ष बाद इनकी आयु क्या होगा, आठ वर्ष बाद का कहा है। क्या करेंगे, इसमें आठ आठ और जोड़ देंगे, आठ इसमें और जोड़ दो, आठ इसमें और जोड़ दो, आठ वर्ष के बाद आ जाएगा, आठ वर्ष बाद का आ जाएगा, बाद का आ जाएगा, ठीक है, आठ वर्ष बाद के आ जाएगा आपका, आठ वर्ष बाद के आ जाएगा आपका, ठीक है, कितना आ जाएगा, आठ वर्ष बाद के आ जाएगा, ठीक है। इसको जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, चौबीस आठ कितना हो जाएगा आपका, बत्तीस साल का हो जाइए, ये कितना हो जाइए आपका, चालीस साल का हो जाइए, ठीक है। ये संख्या किसी से कट रहा है, किससे कट रहा है, आठ से, आठ पचे चालीस, आठ चौका बत्तीस, ये आपका आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार संबंधे पाँच, ये आपका आंसर हो जाएगा, चार संबंधे पाँच, ऑप्शन दिखाई दिया, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है? चलिए नहीं समझ में आ रहा है आप हमको बताइए, फिर से बताएंगे इसको, रिपीट करके बताएंगे, ठीक है। अगले नेक्स्ट वीडियो में और अच्छा बताएंगे इसको। चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो इसको पढ़ो सभी लोग, करो इसको, सभी लोग पढ़ो इसको, करो सभी लोग पढ़ो इसको। कहा कि ए और बी की वर्तमान आयु में एक संबंधे तीन का अनुपात है, दस वर्ष के बाद उनकी आयु में दो संबंधे पाँच का अनुपात होगा, तो बी की वर्तमान आयु क्या है? बी की वर्तमान आयु पूछा है। ऐसे सवालों को लगाने के लिए क्या करेंगे हम, आगे वर्तमान एज मानेंगे। वर्तमान तो दे दिया है, ये कितना दिया है आपका वर्तमान, वर्तमान आपका दे दिया है, वर्तमान आपका दे दिया है, कितना कितना दिया है ये देख लो। वर्तमान एज दे दिया है कितना, नहीं दिया है ना, एक संबंधित तीन। ए और बी की वर्तमान एज दे दिया है, वर्तमान।
वर्तमान आपका एज दे दिया है, कितना दिया है आपका, एक संबंधे तीन दिया है, ठीक है। कह रहा है दस वर्ष के बाद इनकी आयु का अनुपात, दस वर्ष बाद कर रहा है, दस तो यहाँ लिखना होगा, दस वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात कितना हो गया, दो संबंधे पाँच हो गया, ये हो गया, ठीक है, यहाँ ये हो गया। अब यहाँ से देखेंगे इसमें एक वर्ष का एक अंतर आ रहा है, इसमें दो का अंतर आ रहा है, अंतर समान आ रहा है, तो ये विधि हम नहीं लगाएंगे, ठीक है। क्या करेंगे, इसका डिफरेंस का गुणा करेंगे, इसका डिफरेंस कितने का है, दो का, यहाँ डिफरेंस कितने का है, तीन का, क्रॉस ऐसे गुणा कर देंगे, ठीक है। इसका गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा आपका, नौ आ जाएगा, इसका गुणा करेंगे चार आ जाएगा, इसका गुणा करेंगे दस आ जाएगा, ठीक है। आप देखेंगे अंतर ए में ए में से घटा रहे हैं, बी बी में से घटाएंगे, अंतर आपका क्या आएगा, समान आएगा। अंतर कितने का आ रहा है आपका, एक आ रहा है, तो एक किसके बराबर हो जाएगा, यही दस के बराबर, ठीक है। ये एक का वैल्यू दस है, तो किसका पूछा है, तो बी की वर्तमान आयु, बी का पूछा है, तो बी कौन है, ये ए है, ये क्या है आपका, बी है, ठीक है। बी वाला पूछ रहा है तो बी वाले में क्या कर देंगे हम, गुणा कर देंगे, कितना हो जाएंगे, दस गुणे नौ, कितना हो जाएंगे आपका, नब्बे वर्ष। ये आपका आंसर आ जाएगा नब्बे वर्ष, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, किसका जाएगा आपका, बी का, बी का एज आ जाएगा, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। ऑप्शन आपको दिखाई दिया होगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, समझ में आ रहा है कि नहीं सभी लोग को, ये हमको बताइए, आप लोग ठीक पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं सही, आप हमको बताइए, ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन लेके। चलिए आप इसको ध्यान से पढ़ो, ध्यान से सभी लोग पढ़ो, ध्यान से पढ़ो। सात वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात चार संबंधे पाँच था। आठ वर्ष बाद, आठ वर्ष बाद ए और बी की आयु का अनुपात नौ संबंधे दस होगा, तो उनकी वर्तमान आयु का योगफल ज्ञात कीजिए, ये कहा, ठीक है। चलिए इसके, इसको भी हम लगाएंगे किसे, वर्तमान एज बनाकर लगाएंगे, ठीक है। देखिए कैसे दिया, सात वर्ष पहले ए और बी की आयु का अनुपात कितना दिया है, ए और बी की, ठीक है, कितना दिया है, चार संबंधे पाँच दिया। क्या कर रहा है, सात वर्ष पहले की बात है, वर्तमान बनाने के लिए क्या करेंगे, सात जोड़ेंगे तब ना वर्तमान एज आएगा आपका। चलिए इसमें सात जोड़ दो, सात इसमें, दोनों का एज बढ़ेगा सात सात, ये बढ़ा दो, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ कह रहा कि सात वर्ष पहले यहाँ लिखो और और कह रहा है कि आठ वर्ष बाद, पहले और बाद हम, ठीक है, हमेशा क्या करते हैं, जोड़ते हैं। सात वर्ष पहले और आठ वर्ष बाद अंतर देखेंगे, इनका जोड़ ही अंतर आएगा, कितना आ जाएगा, ये प्लस आठ, इसको लिख दीजिए। इनका एज कितना हो जा रहा है, नौ संबंधे दस हो जा रहा है, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसमें देखेंगे, वही अंतर करेंगे, इसमें अंतर कितने का आया, पाँच का, पाँच का अंतर समान आ रहा है, तो यहाँ ये विधि लग जाएगा। अब इसमें अंतर करेंगे कितने का आएगा, पहले पहले में से घटाओ, दूसरे का दूसरे का में से घटाएं, तो अंतर कितने का आ रहा है आपका, पाँच आ रहा है, ठीक है। पाँच किसके बराबर हो जाए, इसी के बराबर हो जाए, कितना, पंद्रह के बराबर, आठ सात पंद्रह होता है, तो एक बराबर कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पूछा है तो उनकी वर्तमान आयु का योगफल पूछा है, ठीक है, योगफल पूछा है, ठीक है, योगफल पूछा है तो योग का फल निकालो, योगफल, योगफल कर दीजिए। योगफल का फल, योगफल क्या होता है, इसी का योग है, ठीक है। इसको जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, चार प्लस पाँच, और ये ये साथ साथ जोड़ेंगे, ठीक है, जुड़े क्या कर देंगे, वर्तमान, आगे वर्तमान में गुणा कर दें हम, वर्तमान में गुणा कर दें हम, सबका एज निकाल लें, इसमें गुणा कर दें, इसमें गुणा कर दें हम, ठीक है। गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, चार तैया बारह, बारह इनका हो गया और प्लस इनका पाँच तैया पंद्रह हो गया। ये सात वर्ष पहले के दिया तो सात सात सबकर में जोड़ेंगे वर्तमान में आने के लिए, ये कर दो, कितना हो जाएगा, बारह सात उन्नीस हो गया, प्लस पंद्रह सात कितना हो गया, बाईस हो गया, ठीक है, ये हो गया। अब इसी को जोड़ दो, यहाँ योगफल पूछा है तो जोड़ देंगे, योगफल पूछा है जोड़ दो, जोड़े कितना, नौ दो ग्यारह हो जाएगा, नौ दो ग्यारह, दो एक तीन एक चार, इकतालीस वर्ष हो जाएगा, ठीक है, इकतालीस वर्ष हो जाएगा, इकतालीस वर्ष, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं लेके, ठीक है। ये देखो सब लगाओ, जैसे जैसे बता रहे हैं आप लोग भी लगाइए, सीखो मैथ, मैथ जितना सीखेंगे उतना तेज होगे मैथ में, ठीक है। चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। चलो इसको ध्यान से सब लोग पढ़ो और लगाओ, पढ़ो ध्यान से सब लोग।
कह रहा है पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चौगुनी है। पाँच वर्ष पहले पिता की उम्र पुत्र की उम्र की नौ गुनी थी, तो पिता की वर्तमान उम्र क्या है? पिता की वर्तमान उम्र क्या है? ठीक है, चलिए जहाँ गुना दे तो ये विधि हम लगा सकते हैं, जहाँ जहाँ गुना देगा आप वहाँ वहाँ विधि लगा सकते हैं अनुपात का। ठीक है, यहाँ देखिए पिता हमेशा बड़ होते हैं, पुत्र आपका छोटा होते हैं। ये नहीं कि पिता पुत्र को बड़ा कर दें, पुत्र पिता को छोटा कर दें, हमेशा जब आपको पता है पिता हमेशा बड़ होते हैं। ठीक है, क्या लिख दें, एक पिता लिख दो, एक तरफ क्या लिख देंगे हम, पुत्र लिख दो। ठीक है, लिख दो। कह रहा है पिता, कह रहा है पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की चौगुनी है। चौगुनी मतलब पुत्र एक है तो पिता कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। ठीक है, ये हो गया। कह रहा है पांच वर्ष, देखिए है, देखिए चौगुनी है, है मतलब वर्तमान एज दिखा रहा है ये, ये सीधा ये आपके दोनों का क्या है, ये दोनों का क्या है, वर्तमान है, वर्तमान, वर्तमान। ठीक है, वर्तमान एज ये है आपका वर्तमान। ठीक है, ये कह रहा है कि कितने, पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष पहले, सॉरी पाँच वर्ष पहले पिता के पुत्र की उम्र की नौ गुनी था। मतलब पिता, देखिए बड़ा ये पिता लिखे तो पिता लिखना, फिर पुत्र क्या लिखेंगे, पुत्र कितना हो जाएंगे आपका, पुत्र कितना हो जाएंगे, एक हो जाएंगे। ठीक है, ये हो जाएगा। चलिए अब इसमें देखेंगे अंतर करो, इसमें अंतर कितने का हो जाएगा आपका, अंतर कर दो सभी लोग। ठीक है, ये अंतर कितने का आ जाएगा आपका। अब देखिए अब इसमें डिफरेंस कितने का आ रहा है, पाँच के यहाँ डिफरेंस जीरो आ जा रहा है, ये अंतर समान आ रहा है, तो इसका डिफरेंस करो, इसका डिफरेंस कितने का आएगा, तीन का, इसका डिफरेंस आठ का। डिफरेंस समान करने के लिए इसका क्रॉस क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। ठीक है, गुणा कर देंगे, आठ चौक का बत्तीस हो जाएगा। ठीक है, आठ एक कम आठ हो जाएगा, क्या नौ त्रिके सत्ताईस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसमें देखिए अंतर कितने का, अब देखिए पहले पहले में से घटाए, इसमें इसमें से घटाए, अंतर कितने का आया, पाँच आया। पाँच किसके बराबर हो जाएगा, इस पाँच के बराबर। ठीक है, एक बराबर एक होगा, ये हो गया। यहाँ किसका पूछा, पिता की वर्तमान उम्र पूछा है, पिता पूछा तो पिता वाले में हम क्या कर देंगे, गुणा, पिता है नहीं ये, पिता वाले में क्या गुणा कर देंगे, ठीक है, गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, बत्तीस गुणे एक का गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, तैंतीस, बत्तीस, हाँ बत्तीस आएगा, बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस वर्ष हो जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसमें से ऑप्शन आपका ये हो जाएगा, ठीक, आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन। चलो इसको भी ध्यान से पढ़ो और लगाओ, इसको ध्यान से पढ़ो और लगाओ इसको। कह रहा है कि यदि यदि पाँच वर्ष पूर्व, यदि पाँच वर्ष पूर्व राम की आयु श्याम की आयु का एक बटा तीन था और राम की वर्तमान आयु सत्रह वर्ष है, तो श्याम की आयु क्या है? आप लोग लगाओ और इसके बाद हम लगाएंगे, ठीक है। आप लोग लगाए प्रयास करो, देखिए हम कैसे कैसे बता रहे हैं उसी तरह आप भी लगाइए, ठीक है। कह रहा कि यदि पाँच वर्ष पूर्व राम की आयु श्याम की आयु का एक बटा तीन था, पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व, ठीक है, पाँच वर्ष पूर्व का है राम की आयु, राम की आयु, राम की आयु श्याम की आयु का कितना है, एक बटा तीन है, ठीक है, ये बनेगा। तो मतलब कि राम एक है तो श्याम कितना है आपका, तीन होगा। तो यहाँ राम और श्याम का रेशियो बना दो, राम संबंधे श्याम, राम और श्याम का रेशियो बना दो सभी लोग, ठीक है। बनाएंगे तो राम लिखेंगे, श्याम लिखेंगे, ठीक है, क्या लिखेंगे, राम और श्याम लिख, ये लिख देंगे। मतलब कि ये राम कितना है, एक है, तो श्याम कितना है, तीन है, ठीक है। सब में यक्स लगा दे रहे हैं, ये है आयु का एक बटा तीन था। देखिए यहाँ तीन था मतलब ये वर्तमान नहीं दिया है, प्लस यहाँ पाँच वर्ष पहले की दिया है, पाँच वर्ष पहले दिया है, तो वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, पाँच पाँच जुड़ेंगे, पाँच इनका बढ़ेगा, पाँच इनका बढ़ेगा, ये क्या हो जाएगा, वर्तमान एज हो जाएगा, ये वर्तमान हो जाएगा, ठीक है, ये रेशियो हो जाएगा। अब जिसका दिया है उसका हल कर दो। कह रहा है कि राम की वर्तमान आयु, मतलब कि राम की वर्तमान आयु दिया है, राम की कितना माने है, यक्स प्लस पाँच किसके बराबर, सत्रह के, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, सत्रह माइनस पाँच, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, बारह, ये हो जाएगा। तो जिसका पूछे उसका क्या कर देंगे, गुणा। किसका पूछा है, श्याम के, श्याम के पूछा है तो श्याम के वैल्यू तो यही है, श्याम का क्या है, तीन एक्स प्लस पाँच है, तो यहाँ एक्स के वैल्यू कितना है मेरा, बारह आया। तीन गुणे क्या कर देंगे हम, बारह लिखेंगे प्लस पाँच लिख देंगे, ठीक है। अब इसका बारह आगे क्या करते हैं, बारह पाँच सत्रह, सत्रह इक्यावन हो जाएगा, नहीं आगे बोडमास के नियम से लगाएंगे। बोडमास के नियम क्या कहता है, आगे गुणा करेंगे फिर जोड़ेंगे घटाएंगे, ये होता है, ठीक है। बारह तीन छत्तीस प्लस पाँच जोड़ दें कितना जाएगा आपका, इकतालीस वर्ष, ये हो जाएगा आंसर इकतालीस वर्ष, ठीक है, ये हो जाएगा इकतालीस वर्ष, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इकतालीस वर्ष ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, इकतालीस वर्ष, ये आपका आंसर हो जाएगा। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं, हमको बताइए। ये आपका sd yadav का पूरा सोल्यूशन करा रहे हैं मैथ का, ठीक है। इसके बाद जो पढ़ा लेंगे तो इसके बाद हम आपको प्रैक्टिस कराएंगे और किताब का ले लेके क्वेश्चन, ठीक है, आपको और अच्छा समझ में आएगा। आगे बेस मजबूत करो सभी लोग। चलिए चौवालीस नंबर को पढ़ो सभी लोग, चौवालीस नंबर को पढ़ो सभी लोग। कह रहा है मेरी वर्तमान आयु मेरे पुत्र की वर्तमान आयु से तिगुनी है, पाँच वर्ष पश्चात मेरी आयु मेरे पुत्र की आयु से ढाई गुनी हो जाएगी, तो मेरी वर्तमान आयु क्या है। मेरी वर्तमान, मेरी मतलब क्या, पिता के बारे में कह रहा है, ठीक है। पिता, एक तरफ पिता लिख देंगे, एक तरफ क्या लिखेंगे हम, पुत्र लिखेंगे, ठीक है। यहाँ कह रहा है मेरी वर्तमान आयु मेरे पुत्र की वर्तमान आयु से तिगुनी है, मतलब पुत्र एक है तो पिता कितने हैं आपका, तीन है। वर्तमान, क्या वर्तमान आयु का बात का है, मतलब ये प्रेजेंट एज है, सब वर्तमान है एज, ठीक है, ये है वर्तमान। कह रहा है पांच वर्ष बाद, पांच कर रहा है तो यहाँ क्या करेंगे, प्लस पांच तो लिखना होगा, पांच वर्ष पश्चात मेरी आयु मेरे पुत्र की आयु का ढाई गुना, ढाई गुना मतलब क्या होता है, ढाई गुना मतलब दो से एक बटा दो होता है कि नहीं, दूना चार एक पाँच बटा दो लिखेंगे, मतलब पिता लिखे पहले तो पिता लिखेंगे कितना, पाँच लिखेंगे और पुत्र को दो लिखेंगे। कहने का मतलब ये इसका अर्थ होता है आपका, ठीक है। अब इसमें देखो अंतर कितने कितने का आ रहा है, इसमें देखो पिता पिता में से घटा रहे हैं दो का, यहाँ अंतर एक का आ रहा है, अंतर क्या आ रहा है आपका असमान आ रहा है। अंतर समान करने के लिए इसके अंतर का क्या कर देंगे हम, गुणा कर देंगे। इसमें अंतर कितने का आया, तीन का, क्रॉस क्या कर देंगे हम, यहाँ गुणा कर देंगे, ठीक है। तीन तरीके नौ हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा और ये दस हो जाएगा, ये कितना हो गया चार हो जाएगा। अब यहाँ से अंतर देखेंगे, पुत्र पिता पिता में से घटाएंगे, पुत्र पुत्र में से घटाएंगे, तो अंतर आपका क्या होगा, समान आ रहा है। समान आ रहा है कि नहीं, मतलब अंतर कितने का आ रहा है, एक। एक किसके बराबर होगा, इसी पाँच के बराबर हो जाएगा। ठीक है, जो पूछे उसका क्या कर देंगे हम, गुणा कर देंगे। तो किसका पूछा है आपका, पिता का पूछा है। पिता का मतलब मेरी वर्तमान मतलब पिता के बारे में कर रहा है। पिता कितना है, पिता का ये इसमें गुणा करें, ये नहीं कि इसमें गुणा करें, जो चेंज हुआ उसमें गुणा करेंगे। नौ पच्चे पैंतालीस गुणा कर देंगे कितना जाएगा, नौ पच्चे पैंतालीस। पिता कितना हो जाएंगे आपका, गुणा कर देंगे तो पिता कितने हो जाएंगे आपका, नौ पच्चे पैंतालीस, पैंतालीस वर्ष ये हो जाएंगे पिता। ठीक है, इसका इसमें गुणा करें नौ पच्चे पैंतालीस और पाँच यहाँ पंद्रह, पिता पुत्र कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएंगे। ठीक है, पैंतालीस वर्ष। इसमें से ऑप्शन दिखाई दिया आपको, ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो इसको पढ़ो, ये भी ध्यान से पढ़ो, जैसे पिछला सवाल पता है उसी टाइप का है एकदम। आप लोग लगाओ एक बार, प्रयास तो करो। चलिए, कह रहा है एक पिता अपने पुत्र से उम्र में पाँच गुना बड़ा है। एक पिता अपने पुत्र से पाँच गुना बड़ा है। ठीक है, कौन बड़ा है आपका, पिता। ठीक है, एक पिता लिख दो, एक तरफ क्या लिख देंगे हम, पुत्र लिख देंगे। पिता अपने पुत्र से उम्र में पांच गुना बड़ा है, मतलब पुत्र एक है तो पिता कितना हो जाएंगे आपका, पांच हो जाएंगे। कर है पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद अपने पुत्र से उम्र में ढाई गुना हो जाएगा। ढाई गुना, ढाई गुना का मतलब क्या होता है आपका, दूना चार एक पाँच बटा दो हो जाएंगे, मतलब पिता पाँच हो जाएंगे तो पुत्र कितना हो जाएंगे आपका, दो हो जाएंगे। चलिए अब इसमें देखो वही विधि लगाएंगे। अब अंतर वाला मैटर आ गया है इसमें, देखिए पिता घटाने जीरो हो जा रहे हैं, पुत्र आपका एक आ जा रहा है। इसका डिफरेंस कितने का आएगा आपका, डिफरेंस का क्या करेंगे, गुणाई कितना आएगा चार का, इसमें कितना का आएगा तीन का, क्या करेंगे क्रॉस गुणा कर देंगे। ठीक है, पाँच तीन यहाँ पंद्रह, ये इसका यहाँ गुणा करेंगे तीन, इसका गुणा करेंगे आप पाँचों का बीस हो जाएगा, इसका चार तीन बारह हो जाएगा। ठीक है, ये आ जाएगा। अब इसमें देखेंगे।
अब इसमें इसमें देखिए पिता पिता में से घटाओ, पुत्र पुत्र में से घटाएंगे, अंतर आपके क्या आ जाएगा, समान आ जाएगा। चार दूना आठ, सॉरी ये चार दूना आठ हो जाएगा, ये आपका आठ हो जाएगा, ठीक है, ये आठ हो जाएगा। देखिए पिता पिता में से घटा रहे हैं, पुत्र पुत्र में से घटा रहे हैं, अंतर समान आ रहा है, कितने का आ रहा है, पाँच का। पाँच किसके बराबर हो, इसी पंद्रह के, तो पाँच किसके बराबर हो जाएगा आपका, पाँच किसके बराबर हो जाएगा आपके, पंद्रह के। तो यहाँ से काट देंगे तो एक बराबर कितना आ जाएगा आपका, तीन आ जाएगा। तो यहाँ किसका पूछा, पिता की वर्तमान आयु, पिता का, ठीक है, पिता की वर्तमान उम्र, वर्तमान उम्र, वर्तमान कितना हो जाएंगे, उम्र कितना हो जाएगा पिता के, कितना है आपका, पंद्रह, पंद्रह गुणे कितना कर देंगे हम, तीन कर दें, पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। इसी में गुणा करें, पंद्रह गुणे तीन, पंद्रह तिया पैंतालीस वर्ष के, ठीक है। पिता कितने वर्ष हो जाएंगे, पैंतालीस वर्ष के, जिनमें से मेरा विकल्प कौन सा हो जाएगा, सी नंबर, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, सी नंबर, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। ये पढ़ो, छियालीस नंबर पढ़ो, सब लोग लगाओ। देखिए कह रहा है कि पांच वर्ष के बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की तिगुनी होगी, जबकि पांच वर्षों के पहले वह अपने पुत्र की आयु का सात गुना था, तो पिता की वर्तमान आयु क्या है, ये पूछा है, ठीक है। चलिए इसमें देखिए कह रहा पांच वर्ष के बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की तिगुनी होगी। एक तरफ पिता लिखेंगे, एक तरफ क्या लिखेंगे हम, पुत्र लिखेंगे। पिता की आयु पुत्र की आयु की तिगुनी होंगी, ठीक है। पिता कितना है आपका, एक है, तो पुत्र के, पुत्र एक है तो पिता कितने हो जाएंगे, तिगुनी होगी, मतलब फ्यूचर में गया है। देखिए फ्यूचर में गया है तो वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, जितना गया उतना वापसी आ जाएंगे, तब ना आएंगे ना। जैसे मेरी उम्र पाँच मतलब पाँच वर्ष बाद मेरी उम्र तीस साल है, पाँच वर्ष बाद तीस साल है, तो वर्तमान में आने के लिए क्या करेंगे, पाँच घटा देंगे तब ना मालूम होगा। पच्चीस तीस में से पाँच घटा देंगे तो मतलब मेरी वर्तमान उम्र कितना हो जाएगा, पच्चीस साल होगा। वही विधि लगाया जा रहा है, ठीक है। यहाँ कह रहा है पाँच वर्ष के बाद पिता के पुत्र की आयु की तिगुनी होंगी। यदि हम पाँच पाँच घटा देंगे तब वर्तमान में आ जाएंगे कि नहीं, ये लिख लो, ठीक है।
जबकि पाँच वर्ष के बाद अपने पुत्र की आयु का सात गुना होगा। देखिए पहले और बाद, पाँच वर्ष बाद और पाँच साल पीछे जाएंगे तो अंतर कितने का आएगा आपका, दस का। पहले बाद में क्या हमेशा जोड़ दिया करो, नहीं आ रहा है, ठीक है। पाँच प्लस पाँच कर दो, ये लिख दो, और कितना हो जा रहा है आयु का सात गुना, मतलब पिता सात हो गए, पुत्र कितना हो जाएंगे, एक हो जाएंगे। चलिए अब वही अंतर के देखेंगे। अब देखिए इसमें पिता घटा रहे हैं तो चार का अंतर आ रहा है, यहाँ जीरो का अंतर आ रहा है। अंतर समान करने के लिए क्या करें, इसका डिफरेंस का गुणा करेंगे। डिफरेंस कितने का आ रहा है आपका, दो का। यहाँ डिफरेंस कितने का आ रहा है, छः का। क्या क्रॉस क्या कर देंगे, छः तरीके अठारह हो जाएंगे और ये छः हो जाएंगे, सात दूना चौदह हो जाएंगे, ये आपका दो हो जाएंगे। अब इसमें अंतर कितने का आया, अंतर कितने का आया, अंतर कितने का आया इसमें, अंतर कितने का आ रहा है इसमें, अंतर कितने का आ रहा है आप लोग बताओ, अंतर कितने का आ रहा है, चार का आ रहा है, ठीक है, चार का अंतर आ रहा है। तो चार बराबर कितना हो जाएगा, चार बराबर, चार बराबर मेरा कितना हो जाएगा, चार बराबर दस के, दस के होगा ना। तो एक बराबर कितना हो जाएगा, एक बराबर कितना हो जाएगा, पाँच बटा दो हो जाएगा कि नहीं। कैसे, यहाँ से काट दो, काट देंगे तो आपका हो जाएगा, काट देंगे तो हो जाएगा यहाँ से ये दो बार में, ये आपका पाँच बार में, एक बराबर पाँच बटा दो। इसका पूछा है पिता की वर्तमान आयु, पिता का पूछा है तो पिता का हम क्या माने हैं, पिता का हम क्या माने हैं, पिता का अठारह माने हैं कि नहीं, अठारह गुणे पाँच बटा दो कर देंगे और वर्तमान में, वर्तमान में पाँच हम क्या कर देंगे, घटा देंगे, तब ना वर्तमान में आएंगे। दो से काट दो, दो नौ अठारह, नौ बचे पैंतालीस माइनस पाँच, घटा दें कितना आ जाएगा आपका, चालीस वर्ष। ये आपके आंसर आ जाएगा, ये चालीस वर्ष आंसर कितना हो जाएगा, चालीस। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन चालीस नंबर। ध्यान से पढ़ो और उसको लगाओ।
ध्यान से पढ़ो। कह रहा है पिता की आयु, पिता की आयु दस वर्ष पूर्व अपने पुत्र की आयु की तिगुनी थी। अब से दस वर्ष बाद पिता की आयु अपने पुत्र की आयु की दुगनी होंगी, तो उनकी वर्तमान आयु क्या है, उनकी वर्तमान आयु क्या है, ये पूछा है। चलिए, कह रहा है पिता की आयु, पिता की आयु दस वर्ष पूर्व अपने पुत्र की आयु के क्या है, तिगुना है। तिगुना बनाने के लिए क्या करेंगे हम, तिगुना की बात किया है, तिगुना, ठीक है। एक तरफ क्या लिखेंगे, पिता लिख दो, एक तरफ क्या लिखेंगे हम, पुत्र लिख देंगे। कितना है आपका, तिगुना है, तिगुना मतलब पुत्र, ये आपके तीन है, पुत्र कितना है, एक है। कह रहा दस वर्ष पहले की बात है, वर्तमान बनाने के लिए दस जोड़ेंगे, ये हो जाएगा। अब से दस वर्ष बाद, अब से दस वर्ष बाद, फिर कहा है दस साल पहले और दस, दस साल बाद, डिफरेंस कितने का आएगा, दस दस बीस लिखेंगे। करा कितना हो रहा है, दो गुना, दो लिखेंगे, यहाँ कितना लिखेंगे, एक लिखेंगे। अब यहाँ से अंतर देखेंगे, इसमें गैप कितने का आया, दो का, इसमें गैप कितने का आया, एक का। अंतर समान करने के लिए इसका गुणा कर देंगे, गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, तीन हो जाएगा, एक हो जाएगा, चार हो जाएगा और इसका दो हो जाएगा। अब अंतर समान में आ रहा है, पिता पिता में से घटाओ, पुत्र पुत्र में से घटा रहे हैं, एक आ रहा है, एक किसके बराबर, बीस के, ठीक है। चलिए ये, ये हो गया, ये हो गया। अब इसमें गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, पिता का निकल जाएगा, ये आपका पुत्र का निकल, बीस तीन या साठ, पिता लिख दो एक तरफ, पुत्र लिख दो, मतलब ये समझ में आया, पिता बीस तीन या साठ हो जाएंगे और पुत्र कितने हो जाएंगे आपका, बीस हो जाएंगे, हो जाएगा। तब पिता साठ वर्ष का, पुत्र आपका बीस। यहाँ कह रहा है कि ये यदि देखो अभी ये वर्ष, ये मतलब कि दस साल पहले क्या है, दस दस जोड़ के आंसर देंगे ना, यहाँ दस लिखे हैं, इसमें सब में दस जोड़ देंगे तो वर्तमान एज हो जाएगा इसका, कितना हो जाएगा, सत्तर और तीस हो जाएगा। ये किसी संख्या से कट रहा है, मतलब कितना आ जाएगा, सात संबंधे तीन हो जाएगा, सात संबंधे तीन हो जाएगा। इनमें से आंसर कौन सा हो जाएगा आपके, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा, सात संबंधे तीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, आप लोग बताइए हमको कि हाँ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यस या नो, यस या नो कमेंट के माध्यम से हमको बताइएगा जब भी वीडियो देखना, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम।
चलिए ये 48 है, इसको भी बहुत ध्यान से पढ़ो, बड़ा सवाल है, ध्यान से पढ़ो। इसको भी हम सरल तरीका से बताएंगे आप लोगों को। देखिए कह रहा है रेनू, मीनू और सोनू तीन चचेरी बहनें हैं। रेनू और मीनू की आयु समान है, ठीक है। रेनू और मीनू की आयु क्या है, समान है। रेनू और मीनू क्या है, आयु क्या है, समान है, मतलब सब समान है, मतलब कि एक एक मान लें हम, बराबर है, एक एक मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। तरह तीनों की आयु का योग सोनू की आयु से पाँच गुना है। तीनों की आयु का योग मतलब कि कौन है, रेनू प्लस मीनू प्लस सोनू, तीनों की आयु का योग सोनू की आयु का का गुना है, पाँच गुना है। यही कह रहा है। तो यहाँ से एक समझ में आ रहा है कि यहाँ एक रहता है कि नहीं, मतलब कि रेनू मीनू की आयु का योग कितना है, पाँच है, सोनू का कितना है आपका, एक है, यह मतलब ये आपका हो जाएगा। यहाँ से हम रेशियो बना लें, हम रेनू संबंधे मीनू संबंधे सोनू, ये बना लें हम, ठीक है। रेनू कह रहा है रेनू मीनू की आयु समान है। रेनू मीनू को यदि हम एक एक मान लें रेनू मीनू को, तो सोनू कितना हो जाएंगे आपका, सोनू का रेनू मीनू का, अच्छा यहाँ देखिए सोनू का एक दे दिया है, सोनू के यहाँ दे दिया, सोनू कितना है आपका एक है, तो रेनू मीनू कितने हो जाएंगे, हमको पाँच बनाना है तो दो दो हो जाएंगे कि नहीं, ये हो जाएंगे। हमको पाँच बना, तीनों की योग कितना दिया है, पाँच दिया है, तो यहाँ सोनू एक है तो रेनू मीनू कितने हो जाएंगे, दो दो हो जाएंगे आपका, ये रेशियो बन गया। अब इसके बाद पढ़ो लगाओ, कह रहा है तीन, ये तो हो गया, कह रहा तीन वर्ष पहले रेनू की आयु, तीन वर्ष पहले, सब में यक्स लगा दें हम, तो ये दो यक्स है, ये आपका दो यक्स है, ये आपका यक्स है, ठीक है। कह रहा है तीन, तीन वर्ष पहले रेनू की आयु, तीन वर्ष, देखिए वर्तमान बन गया है, ये सब क्या है, वर्तमान है, वर्तमान इसका रेशियो है आपका, ठीक है, ये दिया है। कह रहा है कि यहाँ से पढ़ो, कह रहा है तीन वर्ष पहले रेनू की आयु, तीन वर्ष पहले, तीन वर्ष पहले रेनू की आयु, जैसे कहे उसे लगाना है। तीन वर्ष पहले रेनू की आयु सोनू की आयु से, सोनू की आयु से, इनका भी तीन वर्ष घटेगा, आयु से क्या गुना है, तीन गुना है, कर दो। अब इसी इसको हल कर दो, अब इसी का हल करो, यस का वैल्यू निकालो, ठीक है। चलिए ये दो यक्स माइनस तीन बराबर इसका यहाँ भी गुणा करेंगे, यहाँ भी गुणा करेंगे, तीन यक्स माइनस तीन तरीके नौ हो जाएगा। इसको इधर कर दें, इसको इधर कर दें, तो यक्स बराबर नौ तीन बारह हो जाएगा। ये हो गया, यस के वैल्यू कितना आया मेरा, बारह आ गया। तो, तो चार वर्ष बाद सोनू की आयु, तो चार वर्ष बाद सोनू की आयु पूछा है, चार वर्ष बाद सोनू की आयु पूछा है, चार वर्ष बाद। अच्छा देख लें तो ये गलती हो गया क्या, ओहो इधर करेंगे तो ये आपके घट गया, यहाँ से घटा दो, इधर जाएगा तो ये एक इधर करें नौ माइनस तीन, यक्स बराबर मेरा कितना आ जाएगा, नौ में से तीन गया कितना गया, छः आ गया, ये छः, यक्स के वैल्यू छः आएगा, ठीक है। तो कह रहा है तो चार वर्ष बाद सोनू की आयु, चार वर्ष बाद सोनू की आयु पूछा है, चार वर्ष बाद सोनू की आयु पूछा है, चार वर्ष बाद, चार वर्ष बाद सोनू की आयु पूछा है, सोनू की आयु पूछा है, ये पूछा है, ठीक है। ये देखिए सोनू का आया ना, सोनू क्या माने, यक्स माने है ना, तो यक्स का वैल्यू छः आ गया, तो यक्स सोनू के छः प्लस चार जोड़ देंगे कितना आ जाएंगे, दस वर्ष। कितने हो जाएंगे आपका, दस वर्ष हो जाएंगे, ठीक है। सोनू कितने हो जाएंगे आपका, दस वर्ष हो जाएंगे, दस वर्ष हो जाएंगे, ठीक है। कितना हो जाएंगे आपका, दस वर्ष, दस वर्ष हो जाएंगे, दस वर्ष हो जाएंगे, ठीक है। ये दस वर्ष में से ऑप्शन ये हो जाएगा आपका आंसर सोनू का, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो अब इसको पढ़ो, पचास नंबर है, S D Yadav, S D Yadav नया जो बुक है उसका है, एकदम क्वेश्चन नया है। अब इसको पढ़ो, कह रहा है दस वर्ष पूर्व महेश की माता की आयु उसकी आयु से चौगुनी थी, दस वर्ष बाद माता की आयु पुत्र की आयु से दोगुनी होंगी, तो महेश की वर्तमान आयु क्या है। इसको देखिए अभी वही मैटर है, वर्तमान एज, जब से वर्तमान एज नहीं बनाएंगे सवाल नहीं लगेगा, ठीक है। अब इसी को बनाना, दस वर्ष पूर्व महेश की माता, मतलब महेश की माता माता और पुत्र का संबंध बता रहा है, ये लिख दो पुत्र का, ठीक है। ये दस वर्ष पहले माता की आयु पुत्र की आयु का चार गुना, मतलब ये चार है, सॉरी पुत्र पुत्र एक है, माता कितने हैं आपका, चार है, ठीक है। या दस वर्ष पहले की बात है, दस वर्ष पहले की बात है, दस जोड़ देंगे तब कितना हो जाएंगे ये वर्तमान एज के, वर्तमान।
ये वर्तमान हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया, चौगुनी थी। दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद का है प्लस दस साल पहले और दस वर्ष बाद, ये हमेशा जोड़ के लिखेंगे। ठीक है, दस साल पहले और दस वर्ष बाद, अंतर हम पहले और बाद में कहें तो हमेशा जोड़।